असलाम वीवर्स वेलकम बैक टू माई चैनल वीवर्स उमीद करते हूं हम सब लोग खेरियत से होंगे वीवर्स आज हम ग्राविनेट लीक्विड सीरप के बारे में कम्प्लीट रिव्यू करेंगे के ग्राविनेट सीरप को किन कंडिशन्स में बच्चों में इस्तमाल किया बच्चों में इसको किस तरह से इस्तमाल किया जाता है और इसको इस्तमाल करने से क्या side effects हो सकते हैं और कौन से बच्चे इसको इस्तमाल नहीं कर सकते तो ग्राविनेट सीरफ के बारे में complete review आज की वीटियो में आप जान सकते हैं विवर्स इससे पहरे मेरे चैनल को subscribe करना में अभीलिबल होता है इसके ऐक्टिव इंग्रीडिंट की बात करें तो इसमें डायमन हाइडविनेड पाया जाता है ढायमन हाइडविनेड जो क एक एटिमेटिक एजन खै और नोजिया वगारा को कंट्रोल करने के लिए इस्तमाल किया जाता है यह वामिटिंग के लिए बहुत ही जादा इस्तमाल किया जाता है इसको बच्चों में वामिटिंग, नोजिया, मोशन सिकनेस इन तमाम कंडिशन को ट्रीट करने के लिए बहुत जादा डॉक्टर्स प्रिस्काइब करते हैं अगर हम बात करें कि इसको किन कंडिशन में इस्तमाल करना है तो व्यूवर्ज इसको आप बच्चों में वॉमिटिंग की कंडिशन में इस्तमाल कर सकते हैं उसके इलावा अगर हम इसके यूजुल डोसिच की बात करें कि इसका डोसिच किया है बचों में इसको आपने किस तरह से इस्तमाल करना है तो बचों जो 2-6 साल के बच्चे हैं उनमें आपने 12-5-25 mg यानि 4-8 ml 2-3 टाइम्स डेली देना है और 6-12 साल के बच्चों में 25-30 mg देना है 2-3 मरतबा बेली या फिर अपने डॉक्टर से रेकमेंड करवा के ठीक है ये चेरी फ्लेबर में अवेलिबल हो और ये बच्चों के लिए बहुत ही जादा एफेक्टिव है ये बारा साल तक के बच्चों में आप इस्तमाल कर सकते हैं अगर हम इसकी डोजज फॉर्म की बात करें तो ग्रैविनेट जो है ये लीक्विड सिस्पेंशन जो मैं आपको बता रही हूं इसमें आता है सीरफ में और दूसरा इसका है टैबलर्स ग्रैविनेट टैबलर्स आती हैं और ग्रैविनेट इंजेक्शन फॉर्म में भी होता है ग्रैविनेट टैबलर्स पे भी मैं आपको रिव्यू दूँगी और ये थी तमाम इंफॉर्मेशन ग्रैविनेट ग्लीक्विड सिरफ के बारे में अगर आपका पसंद आई तो इसको लाइक शेयर और अल्लाह आफीज